चार साल पूरे होने के मौके पर प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोधी आज ओरीशा के कटक में रैली कर रहे थे लेकिन रैली के दौरां किस तरहे उन्होंने अपनी सरकार के उपलब्धियां गिनाई और जमकर विपक्षियों पर निशारा साथ आपको बता दे करीब एक घंट से दस मिनिट तक एक लए में प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोधी दिखे अपने तल खंदाज में दिखे आपको दिखाते हैं कि कैसे उन्होंने ये साफ कर दिया कि उनकी सरकार किसी कंफ्यूजन के साथ नहीं है कमिट्मेंट वाली सरकार है जब देश में कंफ्यूजन नहीं कमिट्मेंट वाली सरकार चलती है तब ही सर्जीकल स्टाइक जैसे फैंसले लेने की ताकत रखते हैं जब देश में कंफ्यूजन नहीं कमिट्मेंट वाली सरकार चलती है तब ही बन रैंक बन पेंशन का बसों को दसकों पुराना बादा हम पूरा करने में समर्थ होते हैं जब देश में कंफ्यूजन नहीं कमिट्मेंट वाली सरकार चलती है तब ही बसकों से अटका हुआ बेनामी संपत्ती कानौन लागू होता है दुश्मन की संपती जब सकरने वाला सत्रू संपती कानौन हम लागू करने में सफल होते हैं जमनीतियों से जान बुचकर कंफ्यूजन नहीं प्रलाया जाता जब कमिट्मेंट वाली सरकार चलती है तब बैंकों से कर्ज लेकर ना लोटाने वाली कंपनियों को भी अपनी तीजोरियां खोलनी पड़ती है और देश को उसका पाई पाई बापस देने के लिए मजबूर होना पड़ता है कमिट्मेंट वाली सरकार की बात करते करते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी विपक्षियों पर हमला करना नहीं भूले उन्होंने कहा कि हमारी सरकार जन्पच से नहीं जन्मत से चलती है और परिवार वाली बात इक बाप फिर से दोराए यह याद रखना जरूरी है कि जिसे एक परिवार ने जिसे एक परिवार ने 48 एर 38 साल देश पर राज किया उसने देश की कितनी परवा की यह याद रखना जरूरी है कि फैमिली फ़स फैमिली फ़स के आगे नत्मस तक कांग्रेस के 48 साल में पीडी दर पीडी कैसे एक परिवार के लिए सत्ता ही सत्ता के सिवाए कुछ नहीं सत्ता ही सब कुछ रही है कौन भूल सकता है लाखों करणों के गोटालों की वो खबरें देश विदेश में सर्मिन्दी की बज़ब बनने वाले वो प्रस्टाचार के कारणाव है देश के विकास से जादा अपनी और अपनी टोली के विकास के लिए किसी भी हद तक चले जाने की कर्तूत है रिमोट कंट्रोल से संचालित एक प्रधान मंद्री और इन सबसे भी जादा केमीनेट और प्रधान मंद्री कारियाले से बहार किये जाने वाले फैसले और वो भी मंत्रियों को इमेल पर निर्देश दिये जाते थे इन लोगों ने मिलकर देश की साथ को कहां से कहां पहुचा दी थी देश के लोग ये कभी नहीं भूल सकते है झाल झाल झाल